नमस्कार, मैं Vidya ssveducation में आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, क्या आपको पता है rbl bank के सीईओ ने 18.9 लाख शेयर्स बेच दिए हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि rbl bank के शेयर्स में इसका क्या इफेक्ट होगा। दोस्तों, अचानक ऐसा क्या हुआ कि rbl bank के सीईओ आहू-, विश्ववीर आहूजा जी ने लगभग 19 लाख शेयर्स बेच दिए हैं। ऐसी क्या मजबूरी थी कि उनको ऐसा कदम उठाना पड़ा और इसका इफेक्ट rbl bank के शेयर्स पे क्या पड़ेगा? क्या आने वाले दिनों में rbl bank crisis से गुजरने वाली है? येस बैंक या पीएमसी बैंक जैसा हालत तो नहीं होगा? ऐसे ही कुछ सवाल आपके दिमाग में घूम रहे होंगे, भले ही आप एग्जिस्टिंग शेयर्स होल्डर हो या फिर नए इन्वेस्टर। मेरे इस शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो में आपको इन्हीं सब सवालों का जवाब मिलेगा। पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप Angel Broking के शुभारंभ ऑफर का लाभ उप-, उठा सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। दोस्तों, 27 और 28 अगस्त के बीच में rbl bank के सीईओ विश्ववीर आहूजा, जिनके पास rbl bank के टो-, का टोटल 99 लाख शेयर्स हैं और जो 1.95% का टोटल होल्डिंग के इक्विवेलेंट है, उन्होंने अपने लगभग 99 लाख शेयर्स बेच दिए, जो 0.35% एंड टोटल वैल्यू 38.52 करोड़ है। rbl bank ने एक एक्सचेंज फाइलिंग में यह खुलासा किया। सबके दिमाग में एक ही सवाल है कि क्या इससे बैंक की हेल्थ से कोई रिलेशन है? क्या इस खेल, इस सेल से बैंक का ओवरऑल हेल्थ या शेयर प्राइसेस पर इफेक्ट होने वाला है? लेकिन इसके बाद यह न्यूज़ आया कि rbl bank की तरफ से कि यह सेल उनके पर्सनल लोन ऑब्लिगेशन को चुकाने वाला और उनके फैमिली कमिटमेंट के लिए है। ऐसा क्या ज़रूरी आ पड़ा कि सीईओ ने अपने 1.95% के शेयर्स में से 0.35% बेच दिया है? यह तो टाइम पे ही, उम, पता चलेगा, लेकिन मंडे को इसका क्या इम्पेक्ट आ सकता है शेयर्स पे, यह अभी तो हम बताएंगे। ध्यान से वीडियो को देखिए और चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कीजिए। rbl bank के चार्ट को देखिए। पिछले ट्रेडिंग सेशन में RBL bank open price equal to low price high बनाया 214 और क्लोज हुआ 210.50। 200 वीक मूविंग एवरेज 228.64 पे है। अगर हम 52 वीक हाई और 52 वीक लो को देखते हैं तो 52 वीक हाई है टू 415 और लो है, अ, 101.55 और अभी भी 52 वीक लेवल्स पे स्टॉक प्राइस लोअर रेंज में ही है। पिछले 3 मंथ्स में स्टॉक का लो था 105.50 और हाई था 214 रुपीज़ का, जो पिछले ट्रेडिंग सेशन में बना है।
अब पिछले ट्रेडिंग सेशन का अगर बात की जाए तो स्टॉक में एक बुलिश मूवमेंट देखने को मिला और एक रेंज में ब्रेकआउट करने का कोशिश ज़रूर हुआ है, पर अगर वॉल्यूम को देखा जाए तो मात्र 14.84 परसेंट था, जो RBL bank के नॉर्मल वॉल्यूम जैसा ही है। 20 days simple moving average 184.7 and 50 days 180.7 के ऊपर है और यह सपोर्ट का काम कर रहा है। मैकडी पॉजिटिव इंडिकेशन दे रहा है, आरएसआई ओवरब्रॉड जोन में है और जब तक ओवरब्रॉड जोन में है आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। RBL bank के लिए 190 और 203 यह दो इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल से अपनी नज़र बनाए रखिए। 200 डेज मूविंग एवरेज एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। RBL bank support and resistance बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स पे है जो आपको ध्यान में रखना होगा। Important support 189, 161 and important resistance 228.65, 262, इन लेवल्स पे ध्यान दें। आप अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं या शॉर्ट मीडियम टर्म इन्वेस्टर्स या ट्रेडर है तो आप अपने 203 और 190 के लेवल्स को नज़र रखें। अगर यह लेवल्स ब्रेक हो गए तो स्टॉक नीचे फिसल सकता है, तो यहाँ पे आप थोड़ा कॉन्शियस रहिए। बुलिश इंडिकेशन है स्टॉक पे, पर नई पोजीशन बनाने से पहले इन बातों का ध्यान दीजिए। याद रहे हमारे चैनल द्वारा दिए गए सभी अपडेट्स एजुकेशनल पर्पज़ के लिए हैं। आशा करती हूँ अब आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और सवाल हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइए। धन्यवाद।